Hello friends, how are you? कैसे आप सभी? फर्स्ट क्लास एकदम। ओके, तो दोस्तों आज हम शुरू करने जा रहे हैं अपना अगला टॉपिक, अपना नेक्स्ट यूनिट, और इस यूनिट का नाम है क्या? production. ठीक है, production ये टॉपिक आपने पहले भी स्कूलिंग में किया है, लेकिन अब हम इस पर्टिकुलर टॉपिक को थोड़ा एडवांस लेवल पे नई नई चीजों के साथ समझने जा रहे हैं। ठीक है, इस पूरे टॉपिक के दौरान, इस पूरे यूनिट के दौरान आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आने वाले टॉपिक, चाहे वो कॉस्ट हो चाहे वो मार्केट हो, वो कंप्लीटली इस, इस टॉपिक पर डिपेंड होंगे, इस चैप्टर पर डिपेंड होंगे। तो ये टॉपिक आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से आना चाहिए। कोई भी क्वेरी है उनका सॉल्यूशन रेगुलर बेसिस पर आपको पता लगाना है, उसके बारे में कंफर्मेशन लेनी है। ओके, तो ये टॉपिक शुरू करने से पहले हमने ये चीज तो क्लियर कर ली कि आने वाले दोनों टॉपिक, कॉस्ट वाला टॉपिक भी और मार्केट वाला टॉपिक भी, दोनों इससे कोरिलेटेड हैं। तो आप समझ जाएंगे कि इस टॉपिक की अहमियत बहुत ज्यादा है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये टॉपिक आपको सबसे अच्छे तरीके से आना चाहिए और एग्जाम में भी इसमें से काफी सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। ओके, तो नाउ अब शुरू करते हैं टॉपिक production. और production टॉपिक शुरू करते ही सबसे पहला क्वेश्चन क्या राइज होगा, आप समझ सकते हैं कि भाई production होता क्या है। ओके, production होता क्या है, तो बताइए दोस्तों क्या होता है production? What is the term production means? Okay, देखो जब भी production हमारे माइंड में आता है तो इमीडिएटली हम ये देखते हैं कि production का मतलब हुआ कि चीजों को बनाना, ओके, चीजों को क्रिएट करना, production करना गुड्स का, ओके, मैन्युफैक्चरिंग, ये वर्ड्स हमारे दिमाग में आते हैं। तो अगर मैं आपको बताऊं कि what is production means, पहले तो production को हम रिलेट करते हैं मैन्युफैक्चरिंग के साथ। किसके साथ? मैन्युफैक्चरिंग के साथ। तो दोस्तों ये क्या है सर? ये है production. ओके, ये क्या है? production. और अगर मैं बात करूं तो जो मैन्युफैक्चरिंग है, ठीक है, वो पार्ट होता है किसका? production का। है, ध्यान दें भाई, पूरा जो एरिया है, जो बड़ा सर्कल है, वो इंडिकेट कर रहा है किसको? production को। और जो मैन्युफैक्चरिंग है वो उसका पार्ट है। सर इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ, देखो मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड होती है गुड्स के production से, ओके, गुड्स के production से, विजिबल जो दिखाई देता है। लेकिन जो production है वो सर्विसेज का भी होता है। अब जैसे ये एक कोरिलेशन है हमारे बीच में, हमारे यहाँ पे जो सर्विस मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं, तो ये भी क्या है, ये भी production का एक पार्ट होता है। ओके, तो खाली ये बोलना कि मैन्युफैक्चरिंग का मतलब होता है क्या सर, उसका मतलब होता है production, ठीक है, लेकिन ये आधा ठीक है। अगर हम बात करें मैन्युफैक्चरिंग की, वो गुड्स से रिलेटेड है और सर्विसेज का ही production होता है। So production of goods and services, ये पूरी डेफिनेशन कवर होगी, not only manufacturing. Okay sir, इसकी प्रॉपर डेफिनेशन क्या बनेगी? इसको तो हटा देते हैं, इसकी शायद जरूरत नहीं है, ठीक है। <clears throat> सर इसकी प्रॉपर डेफिनेशन क्या बनेगी? देखो आइए production की डेफिनेशन समझते हैं। The term production means कि production एक्चुअल में होता क्या है, what is production means. So production is Creation of utilities. Okay, production means creation of utility. Sir इसका मतलब क्या हुआ? देखो यहां पर छोटी डेफिनेशन हो गई बिल्कुल, इसको हम इन डिटेल अभी, अ, समझेंगे। क्रिएशन वर्ड आया और यूटिलिटी वर्ड आया। क्रिएशन वर्ड जुड़ा हुआ है किससे? प्रोड्यूसर से। किससे? प्रोड्यूसर से। और जो वर्ड है यूटिलिटी वो जुड़ा हुआ है किससे? कंज्यूमर से। सर यहां पर कंज्यूमर कहां से आ गया? हम production की बात कर रहे हैं तो हमें प्रोड्यूसर पे फोकस रखना चाहिए था, कंज्यूमर कहां से आ गया? देखो दोस्तों समझो, अगर आप किसी भी चीज की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, किसी भी चीज को प्रोड्यूस कर रहे हो, कोई भी सर्विसेज आप प्रोवाइड करा रहे हैं, तो वो क्यों प्रोवाइड करा रहे हैं? आप गुड्स का production कर रहे हो, आप सर्विसेज का production कर रहे हो, क्यों कर रहे हो? आप जानते हैं कि मार्केट में इसकी रिक्वायरमेंट है, लोग हैं जो इन चीजों का फायदा उठाना चाहते हैं, जो लोग इन चीजों को परचेज करना चाहते हैं, तभी तो आप प्रोड्यूस करोगे ना। भाई मार्केट में हालात क्या है, मार्केट में डिमांड किस चीज की है, उसके अकॉर्डिंगली आप गुड्स का production करोगे, सर्विसेज का production करोगे। ओके, तो यूटिलिटीज, यूटिलिटीज का मतलब क्या हुआ कि भाई ये कंज्यूमर्स की रिक्वायरमेंट है, ये कंज्यूमर्स की रिक्वायरमेंट है और उसी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए कुछ ना कुछ बनाना पड़ेगा, कुछ ना कुछ क्रिएट करना पड़ेगा। ऑब्वियसली ये क्रिएशन कौन करेंगे? ये प्रोड्यूसर करेंगे, और इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है? Production. Okay, so basically production का मतलब क्या हुआ? कंज्यूमर को जो चाहिए उसे क्रिएट करना, मार्केट में अवेलेबल करवाना, और ऑब्वियसली अगर अवेलेबल कराएंगे तभी कंज्यूमर्स की जो वांट्स हैं वो सेटिस्फाई होंगी। So in short the term production is creation of utilities. What? Creation of utilities. अगर इसकी प्रॉपर डेफिनेशन हम लिखें, <clears throat> production, production is the process of, थोड़ी सी भी इसको हम वास्ट करेंगे डेफिनेशन को, okay, production is the process of creation of economic utilities. ठीक है, क्रिएशन ऑफ इकोनॉमिक यूटिलिटीज, इतना काफी है। यहां पर मैंने एक इकोनॉमिक वर्ड और ऐड करा डेफिनेशन में। इकोनॉमिक टर्म जो है वो प्रेजेंट करती है किसको? मॉनेटरी को, मनी को, कि भाई सीधी सी बात है, जो भी कुछ हम प्रोड्यूस करने जा रहे हैं उसकी इवैल्यूएशन हम मनी के टर्म्स में कर सकते हैं। ठीक है, तो that is what economic utilities. Economic नहीं भी लिखोगे, यूटिलिटीज लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन अगर आपको पता है इन डिटेल कि production की जो वैल्यूज है मनी की टर्म में, तो इकोनॉमिक यूटिलिटीज कहना बेटर होता है। ठीक है, और रही बात किसकी? प्रोसेस की। प्रोसेस कहां से लेकर कहां तक? Creation to satisfying wants. Okay, creation to satisfying wants. Process मतलब ये नहीं गुड्स बन गए production पूरा हो गया, नहीं, production का प्रोसेस आगे भी चलता रहता है, ठीक है। और वो कब तक चलता है? जब तक कंज्यूमर अपनी वांट को सेटिस्फाई ना कर ले। ओके, वो आपका पूरा प्रोसेस production में कहा जाएगा। ओके, तो हमने सिंप्लीफाई कर दिया, खत्म कर दिया टर्म production क्या होती है। Production का मतलब है creation of utility. Okay, utility किसके लिए? कंज्यूमर के लिए। क्रिएशन कौन करेगा? प्रोड्यूसर करेगा। क्रिएट हुई, कंज्यूमर ने कंज्यूम किया, उनकी वांट सेटिस्फाई हुई, ये पूरा प्रोसेस production के अंदर आता है। ओके, समझ आ गया। नाउ नेक्स्ट, इसको हटा देते हैं। अब सर production होता कितने तरीके से है, इसके क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। देखो production के प्रोसेस को जैसे कि अभी हमने क्लासिफाई करा कि खाली मैन्युफैक्चरिंग को हम production नहीं कह सकते। ओके, कई सारे, बहुत सारे कंसेप्ट हैं जो production के अंदर कवर होते हैं, ठीक है। तो वो कौन-कौन से आपके कंसेप्ट हैं, कौन-कौन से प्रोसेस हैं जिनको हम production का नाम देंगे। So next heading is what? Types of production. Next is what? Types of production या टाइप्स of रिक्वायरमेंट या टाइप्स of यूटिलिटीज, आप कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है। ये सारा कवर कर लेगा कि हम किन तरीके से किन किन रिक्वायरमेंट के लिए production करते हैं। Okay, so the very first part is सबसे सिंपल जो इमीडिएटली हमारे दिमाग में आता है, that is what? Form utility. Form utility. Sir ये फॉर्म यूटिलिटी क्या हुआ? फॉर्म वर्ड पे ध्यान देंगे। फॉर्म वर्ड बिल्कुल क्लियर कर रहा होगा आपकी मीनिंग। फॉर्म यूटिलिटी का मतलब है कि भाई जो भी कुछ है अवेलेबल, कौन अवेलेबल है सर? रॉ मटेरियल अवेलेबल है, उसकी फॉर्म चेंज कर देना, तो it means converting, converting raw material, converting raw material into finish goods. Okay, converting raw material into finish goods is known as what? Form utility. Okay, जैसे मैंने बताया ना कि भाई production के अलग-अलग सिनेरियो होंगे, अलग-अलग एरिया होंगे, तो वो कौन से एरिया होंगे उसकी बात हम कर रहे हैं। फॉर्म यूटिलिटी का मतलब क्या हुआ कि रॉ मटेरियल को हम फिनिश गुड में कन्वर्ट कर देंगे। एग्जैक्टली ये आपका कवर होगा मैन्युफैक्चरिंग के अंदर। जो मैन्युफैक्चरिंग वाला पॉइंट आप बोल रहे थे ना, हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया, वो इसके अंदर आएगा। मैन्युफैक्चरिंग क्या होता है? Manufacturing is what? Form utility. ठीक है, इसके अंदर आप जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं, एग्जांपल अगर हम इसका लेकर देखें तो फॉर एग्जांपल स्टील इंडस्ट्री, ठीक है, इसके अलावा कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी गुड्स आप बना रहे हैं like, uh, shoes making, pen etcetera, जहां पर हमारे पास रॉ मटेरियल आता है और उसको हम यूटिलिटी के अकॉर्डिंग गुड्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। ओके, दैट्स इट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कंसेप्ट हमारा निकल के आता है second. Second is what?
Place utility. Okay, place utility, place word पर ध्यान देंगे। सर प्लेस का मतलब क्या हुआ? एग्जैक्टली एग्जैक्टली, अगर हम प्लेस वर्ड की बात करें तो इसमें आपका आ जाता है एग्जैक्टली ट्रांसपोर्टेशन। क्या आ जाएगा इसमें? ट्रांसपोर्टेशन। सर मतलब, मतलब ये हुआ, देखो अगर हम बात करें कोई भी फैक्ट्री अगर स्टेब्लिश होती है, हमने मतलब production करने के लिए मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो है वो स्टेब्लिश करी, ओके, और किसी भी चीज को प्रोड्यूस करने के लिए सबसे मेन रिक्वायरमेंट जो होगी वो किसकी होगी? वो रॉ मटेरियल की होगी। हमें क्या चाहिए? रॉ मटेरियल चाहिए। पेन बनाना है, कपड़े बनाने हैं, फर्नीचर क्रिएट करना है, तो डेफिनेटली उसके लिए हमें रॉ मटेरियल की जरूरत होगी। अब ऐसा तो नहीं होता ना कि जहां पर हमने फैक्ट्री स्टेब्लिश करी है इमीडिएटली उसके बगल में ही हमें सारा का सारा रॉ मटेरियल मिल जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल भाई मान लीजिए थर्मल पावर स्टेशन है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का काम होता है, मेन जो प्रोडक्ट है वो क्या है? ऑब्वियसली इलेक्ट्रिसिटी है। अब थर्मल पावर स्टेशन में जो मेन रॉ मटेरियल है वो कौन सा है बताइए? एग्जैक्टली वो कोल है, कोयला है कि भाई वहां पर, अ, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए हमें कोयले की जरूरत है। तो भाई जहां थर्मल पावर स्टेशन बनाया बिल्कुल बगल में चारों तरफ क्या कोयला अवेलेबल होता है? ऐसा नहीं होता। थर्मल पावर स्टेशन अलग अलग जगह पर है, कोयले की जो खाने हैं, जो माइंस हैं वो अलग हैं। तो डेफिनेटली उन माइंस से उठाकर, ठीक है, रॉ मटेरियल, कोयले की बात हम कर रहे हैं, उठाकर, ठीक है, हम ले जाते हैं कहां तक, ठीक है, कहां पर ले जाते हैं आप? थर्मल पावर स्टेशन तक। तो ये जो ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस है that is what place utility, ठीक है, that is what place utility के हमने रॉ मटेरियल को एक जगह से दूसरी जगह पर प्रोवाइड कराया। ओके, ऐसे ही अगर हम प्लास्टिक की बात करें, अगर आपने कोई रॉ मटेरियल पेन बनाने की इंडस्ट्री सेटअप करी तो आपको रेगुलर बेसिस पर पेन की जरूरत, सॉरी प्लास्टिक की जरूरत पड़ेगी, तो वो सप्लाई होकर आपकी शॉप तक, आपकी फैक्ट्री तक आएगा। ऐसे ही बिल्डर्स हैं, घर बना रहे हैं, बिल्डिंग मटेरियल उन्हें चाहिए, सीमेंट चाहिए, ब्रिक्स चाहिए, आपका स्टील चाहिए, तो सारा का सारा आसपास पड़ा हुआ है क्या? नहीं, वो उन्हें सप्लाई करवाना पड़ेगा। तो ये जो प्रोसेस होता है ट्रांसपोर्टेशन का, that is what place utility, कि हम, हम रॉ मटेरियल को एक प्लेस से दूसरी प्लेस तक ले जाते हैं, ठीक है, और उसे फर्दर production के लिए प्रोवाइड कराते हैं। That is what form, sorry, that is what place utility. Okay, हाँ, आप कह सकते हो कि फॉर्म यूटिलिटी काफी हद तक प्लेस यूटिलिटी पर भी डिपेंड रहता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Next point is what, next point is what, third, third point is time utility. That is what time utility. Time utility का मतलब क्या हुआ? गेस। नॉर्मली, नॉर्मली उस टाइम पर, उस टाइम पर रॉ मटेरियल को प्रोवाइड कराना जिस टाइम वो अवेलेबल नहीं होता। ओके, नॉर्मली उस टाइम पर रॉ मटेरियल को प्रोवाइड कराना जब वो अवेलेबल नहीं होता, इस production प्रोसेस को कहा जाएगा क्या? Time utility. सर ये कैसी बात, मतलब नॉर्मली रॉ मटेरियल अवेलेबल नहीं है और उस टाइम पर हम अवेलेबल करा रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ? देखो इसको भी हम क्या कहते हैं एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल <clears throat> भाई जैसे, अ, माजा स्लाइस आपने सभी ने, अ, क्या कहते हैं पी होगी कभी ना कभी ऑब्वियसली। अब सपोज अगर हम बात कर रहे हैं कि भाई मैं, अ, आपका स्लाइस है, माजा है, इनका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो क्या है, मेन जो रॉ मटेरियल है वो क्या है, वो मैंगो है, ठीक है, कि भाई उसको बनाने के लिए आम की जरूरत पड़ती है। अब हम गहराई में नहीं जाएँगे कि वाकई में आम होता है नहीं होता, ऑब्वियसली हमारी नॉलेज में क्या है कि मैंगो है। अब ऑब्वियसली मान, अब मैंगो का जो सीजन है वो कब आता है कि भाई वो सर गर्मियों के टाइम पे आपका जून जुलाई अगस्त तीन चार महीने ही जो आम का सीजन है वो रहता है। लेकिन जो माजा है, जो स्लाइस है, उसका जो पूरा का पूरा production है वो क्या इन्हीं मंथ्स में चलता है? नहीं, वो through, through out the year, पूरे साल भर उसका production चलता रहेगा, ठीक है। अब मान लीजिए हमें मैं, अ, माजा है, स्लाइस, इसका production करना है जनवरी में, दिसंबर में, फरवरी में। अब ऑब्वियसली उस टाइम पर तो मैंगो का सीजन नहीं होता ना, तो फिर कैसे होगा? यस डेफिनेटली उस टाइम पर इन कंपनीज को मैंगोज प्रोवाइड कराना एज अ रॉ मटेरियल, इसी को कहा जाता है क्या? Time utility. सर ये पॉसिबल कैसे है? डेफिनेटली कोल्ड स्टोरेज सिस्टम। भाई जब, अ, मैंगो का सीजन आया तो एक बड़े अमाउंट में मैंगो का, मैंगो को स्टोर कर लिया गया कोल्ड स्टोरेज सिस्टम में, और जैसे जैसे रिक्वायरमेंट कंपनीज की तरफ से आती रहती हैं टाइम बीइंग नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी में, तब वहाँ से उस रॉ मटेरियल को निकालकर कंपनीज को प्रोवाइड कराया जाता है। Okay, so that is what time utility. कि नॉर्मली, नॉर्मली जब रॉ मटेरियल की प्रेजेंस नहीं होती है, मतलब सीजन नहीं होता है, ठीक है, production नहीं होता उसका, और उस टाइम पर, अ, प्रोड्यूसर को रॉ मटेरियल की जरूरत है, तो उस टाइम पर हम क्या करते हैं, उस रॉ मटेरियल को प्रोवाइड कराते हैं। तो it's all about providing, providing raw material, providing raw material, R M लिख रहा हूं शॉर्ट में मैं, ठीक है, अ, when it required, ठीक है, रिक्वायरमेंट के टाइम पर। और एग्जांपल आप इसका लिख सकते हैं, cold storage system, okay, cold storage system, ठीक है। तो ये हमने एग्जांपल देखा किसका, फॉर्म यूटिलिटी का, सॉरी, अ, क्या कहते हैं, टाइम यूटिलिटी का। लास्ट पॉइंट पर आते हैं। चार यूटिलिटीज होती हैं, चार production के टाइप्स होते हैं। The fourth one is very simple. अगर हमने अभी तक तीन टॉपिक डिस्कस करे तो तीनों के तीनों कहीं ना कहीं गुड्स के production से रिलेटेड थे। फॉर्म में हम कन्वर्ट कर रहे हैं रॉ मटेरियल को, गुड्स आ गया। प्लेस यूटिलिटी में ट्रांसपोर्टेशन, ऑल्दो एक सर्विस है, लेकिन हाँ again same thing manufacturing department से ज्यादा मिलता जुलता है। Time utility same, raw material provide कराना, ये भी इसी के अंदर आ गया। So the last point is what, service utility, service utility, ठीक है। और बिल्कुल सिंपल कंसेप्ट इसका, इसमें जितने भी आपके प्रोफेशनल हैं वो सब इसके अंदर आते हैं। प्रोफेशनल सर्विसेज, इसमें आप लोग आ गए, सीएज आ गए, सीएमएज आ गए, सीएस आ गए, टीचर्स आ गए, मैनेजर्स आ गए, इंजीनियर्स आ गए, एटसेट्रा। ये सभी आपके कंसिडर होते हैं किसके अंदर? सर्विस यूटिलिटी के अंदर। मतलब इनके पास अपनी कोई पर्टिकुलर स्किल है, स्किल बेस्ड है, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग अपनी जो सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड कराते हैं और उसके अकॉर्डिंगली ही आगे काम होता है। तो दोस्तों हमने यहां पर production के चार टाइप डिस्कस करे। The first one is what? Form utility. Next one is what? Place utility. उसके बाद टाइम था, उसके बाद क्या था? सर्विस था। फॉर्म में हम क्या करते हैं? रॉ मटेरियल को फिनिश गुड में कन्वर्ट करने का, कन्वर्जन ऑफ शेप, ठीक है। प्लेस में ट्रांसपोर्टेशन, जहां पर रॉ मटेरियल प्रोवाइड हो रहा है से लेकर जहां पर उसकी जरूरत है, उसका पूरा process, place utility. Time utility, normally raw material 12 महीने प्रोवाइड नहीं हो सकता, मतलब उसका production नहीं हो सकता, लेकिन 12 महीने जरूरत जरूर पड़ती है। तो जब production नहीं पॉसिबल और उस टाइम पे जरूरत है तो रॉ मटेरियल को प्रोवाइड कराना। कोल्ड स्टोरेज सिस्टम का एग्जांपल मैंगो वाला हमने इसमें देखा। And the last one is what? Service utility, professional skill के अकॉर्डिंग अपनी सर्विसेज देना, दूसरों को देना, it is also a part of what? Production. Okay दोस्तों, तो हमने यहां पर इन डिटेल डिस्कस करा कि production किन किन तरीके से होता है, इसकी यूटिलिटीज क्या होती हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। आगे हम मूव करने वाले हैं एक छोटे से टॉपिक पर, that is what? Factors of production. और ये टॉपिक फिलहाल अभी हम इन डिटेल नहीं करेंगे, ठीक है। मैं बस आपको बताऊंगा कि production करने के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स चाहिए। ऑल्दो मुझे भरोसा है कि आपको पहले से पता होगा कि कौन-कौन से हमें फैक्टर्स चाहिए production करने के लिए। एंड उसके बाद हम अगले टॉपिक पर जाएंगे, production फंक्शन, और जब चैप्टर खत्म हो जाएगा तब वापस इस टॉपिक पर आएंगे। क्यों? तब तक आप इन सभी टॉपिक से फैमिलियर हो जाओगे, तो मुझे मेरे जो एफर्ट्स हैं वो कम हो जाएंगे और डेफिनेटली आपके आंसर पहले से ही तैयार होंगे कि इन सब फैक्टर्स में होता क्या-क्या है, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट हेडिंग डाल रहा हूं, फैक्टर्स of production. और एग्जैक्टली आप में से कोई आंसर दे भी दिया है ऑलरेडी। production करने के लिए चार फैक्टर्स की जरूरत पड़ती है, चार मेजर फैक्टर्स। वो कौन-कौन से हैं? यस सर, पहला है लैंड, दूसरा है लेबर, फिर है capital, and the last is entrepreneur. आप एंटरप्रेन्योर बोले या एंटरप्रेन्योरशिप बोले, एक ही बात है, ठीक है। होता क्या क्या है ओवरव्यू देख लेते हैं एक बारी, ठीक है। इन डिटेल इनके फीचर्स जैसे मैंने बताया हम चैप्टर एंड में करने वाले हैं, फिलहाल नहीं, ओके। तो सबसे पहला फैक्टर क्या? लैंड। ऑब्वियसली जहां पर हम अपने यूनिट को, अपने फर्म को, अपनी फैक्ट्री को स्टैब्लिश करेंगे, जमीन वो हमें चाहिए, ठीक है, that is what land. Labour, जो लोग काम करेंगे ऑब्वियसली आकर, भाई बिना लेबर के, बिना एम्प्लॉइज के तो काम पॉसिबल नहीं है ना। तो जो हमें, हमें जो मैन पावर चाहिए, जो आपका लेबर फोर्स चाहिए, उसे कहा जाता है क्या? आपका लेबर, ओके।
मेन फैक्टर हुआ। कैपिटल, ऑब्वियसली मनी, भाई हमें, अ, इतनी सारी चीजें मैनेज करनी है, रॉ मटेरियल परचेस करना है, मशीन परचेस करनी है, बिल्डिंग परचेस करनी है, ये तमाम चीजें, एडवर्टाइजमेंट का खर्चा होगा, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा होगा, तो सब फ्री में नहीं होगा, इसके लिए अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए? मनी चाहिए। तो money stand for what? Capital, ठीक है, ये मेन फैक्टर हुआ। एंड फाइनली ये तीनों फैक्टर लैंड, लेबर और कैपिटल अगर हमें मिल भी जाएं तब भी एक भी यूनिट प्रोड्यूस नहीं हो सकती, पॉसिबल नहीं है जब तक ना हो कौन सा? एंटरप्रेन्योरशिप, फोर्थ फैक्टर। मतलब सर देखो, बेसिकली एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर दो वर्ड कवर हो जाते हैं, एक ओनर और एक क्या, मैनेजमेंट, ठीक है। ओनर ऑब्वियसली जो उस पूरे के पूरी कंपनी को, पूरे के पूरे ऑर्गेनाइजेशन को, फर्म को संभाल रहे हैं, जिन्होंने पैसा लगाया है, जिन जो हेड है एक तरीके से ओनर्स, ठीक है, वो भी कुछ काम करते हैं लेकिन सारा नहीं कर पाते, तो उन्होंने मैनेजर्स रखे हुए हैं, these are what management, okay. तो मैनेजमेंट है, ओनर है, ये डिसीजन लेते हैं कि हमें इस बिजनेस को किस ओर ले जाना है, हमें क्या क्या टारगेट्स जो है वो अचीव करने हैं, ठीक है, हमें इस साल कितना production करना है, कितनी मशीन यूज करनी, कौन सी स्ट्रेटजी बनेगी, कौन सी पॉलिसी बनेगी। तो एक तरह से बिजनेस को शेप देने का काम वो किसका होता है? वो एंटरप्रेन्योरशिप, ओनर एंड मैनेजमेंट का होता है। तो ये एक फोर्थ मेन फैक्टर हमारे सामने निकल कर आया। चार फैक्टर जिनके बिना production पॉसिबल नहीं है, चारों चाहिए, ये नहीं कि तीन से काम चल जाएगा, दो से काम चल जाएगा। Land, labour, capital and entrepreneurship, okay. और इन डिटेल अगर हम बात करें तो यहां पर हम इसके फैक्टर्स अभी नहीं करने वाले हैं, हम ये बाद में करने वाले हैं अपने टॉपिक को, production फंक्शन को फिनिश करने के बाद, ओके। तो दोस्तों अभी तक हमने दो टॉपिक डिस्कस करें। पहला क्या था? production की मीनिंग, मीनिंग हमने देखी, क्रिएशन of यूटिलिटी, चार पार्ट उसके आगे, form, place, time and service. और अभी हमने डिस्कस करा क्या? सिर्फ फैक्टर्स के बारे में ओवरव्यू लिया। चार फैक्टर चाहिए, land, labour, capital and entrepreneurship, okay. आइए अब बढ़ते हैं अगले मेन टॉपिक पर इस चैप्टर के, and that is what, that is what, that is production. एक वर्ड इसके साथ हम लगा देंगे function, that is what, production function, okay. तो production फंक्शन होता क्या है? production फंक्शन होता क्या है? देखो सबसे पहले तो अगर ये मैंने शायद पता नहीं आपको पहले बताया था नहीं बताया, डिमांड फंक्शन में शायद हमने एक टॉपिक किया था कि अगर फंक्शन वर्ड जुड़ जाता है, अगर फंक्शन वर्ड जुड़ जाता है किसी भी वर्ड के साथ, तो फंक्शन वर्ड प्रेजेंट कर रहा है किसको? रिलेशनशिप को। किसको? रिलेशनशिप को। रिलेशनशिप किसके बीच में? जो पहले वाला वर्ड है production और उसके फैक्टर्स, ठीक है, जो पहले वाला वर्ड है production और उसके फैक्टर्स। तो सिंप्लीफाई करने पर production फंक्शन की डेफिनेशन ये बन गई, ठीक है, production function is the relationship between, is the relationship between production and production and factors affecting production.
ओके, इसमें देखो दो मेन वर्ड हमारे आए, एक मैंने क्या बोला production और एक फैक्टर्स। ओके, यहां पर अगर हम बात करें, ये क्या है आउटपुट और ये क्या है इनपुट। ओके सर, मतलब क्या हुआ, इनपुट है आउटपुट है, डेफिनेशन आपने लिख दी। देखो डेफिनेशन तो देखो क्लियर हो जानी चाहिए, जैसे मैंने आपको बताया कि production फंक्शन, फंक्शन वर्ड किसको प्रेजेंट कर रहा है, फंक्शन वर्ड प्रेजेंट कर रहा है रिलेशनशिप को, ठीक है, किसके बीच की रिलेशनशिप, जो पहले वाला वर्ड है यानी कि production और उसी के factors, production and its factors. So definition क्या बनी, production function is the relationship between production and factors affecting production. उसके बाद, उसके बाद अब इस डेफिनेशन का हम जरा ऑपरेशन कर रहे हैं। Production वर्ड का मतलब क्या है आउटपुट, और फैक्टर्स का मतलब क्या हुआ इनपुट। मतलब देखो अगर हम किसी भी चीज को प्रोड्यूस कर रहे हैं, अभी हमने डिस्कस किया कि हमें लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, ये सारे के सारी चीजें चाहिए। इन्हीं को आगे चल के फर्दर हम मशीन में, रॉ मटेरियल में, लेबर में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, और इन सभी चीजों को हम नाम देते हैं क्या, इनपुट। ओके, इनपुट बोले फैक्टर बोले एक ही बात है। Production करने के लिए जो हमने लगाया है, ठीक है, that is what input. Okay, अब नेक्स्ट, ये सारे फैक्टर्स मिलकर एक साथ काम करते हैं, लैंड, लेबर, कैपिटल, production शुरू होता है, रॉ मटेरियल कन्वर्ट होता है, पैकिंग होती है, बिकता है सामान मार्केट में जाके। तो ये सब प्रोसेस कैसे पॉसिबल है, जब हमने कुछ ना कुछ इनपुट लगाया, रॉ मटेरियल, मशीन वगैरह, लेबर वगैरह इंट्रोड्यूस करें। अब ये सारी की सारी चीजें मिलकर एक साथ काम करती हैं, तभी कुछ ना कुछ बनता है, और उसी को क्या कहा जाता है, आउटपुट। उसी को क्या कहा जाता है, आउटपुट। अगर मैं रॉ मटेरियल में चेंज करूं तो आउटपुट पर असर पड़ेगा, अगर मैं लेबर बढ़ा दूं या कम कर दूं तो आउटपुट पर असर पड़ेगा, मशीन पहले से ज्यादा कर दी या कम कर दी तो आउटपुट पर असर पड़ेगा। इन शॉर्ट कुछ भी चेंज होगा, कुछ भी वेरिएशन आएगी इनपुट में, तो उसका असर किसके ऊपर पड़ता है, आउटपुट के ऊपर पड़ता है। तो in short output is dependent on what, input. तो इसीलिए हम कहेंगे कि production फंक्शन क्या है, इन दोनों के बीच की रिलेशनशिप है। Production function is the relationship between output and input. Production relation, production function is the relationship between production and its factors. Okay, तो दोनों में से कोई भी डेफिनेशन चलेगी, मीनिंग आपको क्लियर होना चाहिए। डेफिनेशन तो आप खुद भी अपने वर्ड्स में भी फॉर्म कर सकते हो, हाँ कंसेप्ट वो क्लियर होना चाहिए। तो हम दो चीजों को डिस्कस करते हैं इसमें, वो क्या, एक आपका production और उसके फैक्टर्स। समझ आ गया, that is what the meaning of production function. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हमने यहां पर production की बात कर ली कि production क्या होता है, हमने उसके फैक्टर्स की बात कर ली कि भाई फैक्टर्स हमें production करने के लिए कौन-कौन से चाहिए। हमने ये भी डिस्कस कर लिया कि जो production फंक्शन है वो क्या होता है, ये हमें पता चला कि इनपुट और आउटपुट की रिलेशनशिप होती है। अब आते हैं सबसे मेन कड़ी पर जो जरूरी है, बहुत जरूरी है, वो क्या है, the heading is laws of production.
That is what laws of production. Production करने के रूल्स, production करने के नियम क्या क्या हैं। ओके सर, production करने के रूल्स, यस एग्जैक्टली। अगर आप कोई भी बिजनेस सेटअप कर रहे हैं, उसे चलाना चाहते हैं, रेगुलेट करना चाहते हैं, तो आपको कई सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, तभी जो बिजनेस है वो एक अच्छी पोजीशन में जाकर खड़ा होता है। ठीक है, तो यहां पर अगर हम बात करें लॉज of production का मतलब क्या है कि अगर आप कोई भी production प्रोसेस में हैं, एंगेज्ड हैं, तो ऑब्वियस सी बात है आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, कौन कौन सी चीजें हैं जो बिजनेस को, production को अफेक्ट करती हैं। ओके, तो नेक्स्ट लॉज of production, आइए ध्यान देते हैं। देखो, मान लीजिए, मान लीजिए सपोज आपने कोई production शुरू किया, आपने कोई भी production शुरू करा, production शुरू करने पर आप क्या सोचते हैं कि इमीडिएटली यार मतलब हमें ये बिजनेस छोटे टाइम के लिए, कुछ टाइम के लिए चलाना है, ये लंबे टाइम के लिए हम इसको पॉजिटिव थिंकिंग के साथ लेकर चलेंगे कि भाई यार हमें 9-10 साल, 12 साल, 20 साल, 50 साल ये बिजनेस करना है। बताइए क्या रहता है आपके माइंड में? हाँ जी, दोबारा से क्वेश्चन मैं आपके सामने रख दूं। अगर आप अपना कोई भी बिजनेस शुरू करते हैं, ठीक है, उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसकी प्लानिंग करते हैं, तो आप जो इन्वेस्टमेंट है, जो आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो प्लानिंग है, वो किस पॉइंट ऑफ व्यू से होती है कि ये बिजनेस पहले आपको शॉर्ट टर्म में चलाना है, छोटे टाइम के लिए चलाकर देखेंगे इसको, ठीक है, या फिर ये बिजनेस हमें लॉन्ग टर्म में कर, लेकर जाना है, लॉन्ग टर्म तक चलाना है, 40-50 साल, उस हिसाब से प्लानिंग करोगे। बताइए, लॉन्ग टर्म के बिहाफ से प्लानिंग होगी, शॉर्ट टर्म के बिहाफ से होगी? बताइए, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। मोस्टली जो रिस्पॉन्स है वो है सर हम बिजनेस को लॉन्ग टर्म के लिए लेकर जाएंगे, पर ऐसा नहीं है। जब भी कोई बिजनेस स्टार्ट होता है तो उसमें होने वाली इन्वेस्टमेंट, उसमें होने वाले डिसाइड होने वाले ऑब्जेक्टिव, उसमें production प्रोसेस हमेशा शॉर्ट टर्म के हिसाब से होता है। सर ये आप क्या कह रहे हैं कि हम बिजनेस शुरू कर रहे हैं ये सोचकर कि हमें छोटे टाइम के लिए चलाना है? नहीं दोस्तों, बिजनेस शुरू तो इसीलिए ही हुआ है कि हमें लंबे टाइम तक चलाना है, कि पॉजिटिव थिंकिंग ऑब्वियसली, ठीक है, कि हम लंबे टाइम तक बिजनेस को करेंगे। लेकिन जब बात आती है इन्वेस्टमेंट की, अपने ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करने की, तो सबसे पहले बिजनेस का, एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का यही पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि ये ऑब्जेक्टिव, ये इन्वेस्टमेंट शॉर्ट टर्म बेसिस की होगी। ये इन्वेस्टमेंट किसकी? शॉर्ट टर्म बेसिस की होगी। क्योंकि, क्योंकि जब हम पहले अपने आप को शॉर्ट रन में सेटअप कर पाएंगे, शॉर्ट रन में खड़ा कर पाएंगे अपने बिजनेस को, तो ऑब्वियस सी बात है तभी तो हम लॉन्ग टर्म की तरफ जाएंगे। आप मान लीजिए, फॉर एग्जांपल एज्यूम कर रहा हूं मैं, आपने एक फैक्ट्री स्टार्ट करी और फैक्ट्री सपोज क्या कहते हैं क्लोथ्स मेकिंग की, शर्ट बनाने की एक फैक्ट्री आपने शुरू करी।
तो क्या पहले दिन ही आप 10 10 20 20 40 40 मशीनें लगा दोगे? क्या पहले ही दिन आप एक पूरी की पूरी बिल्डिंग लीज पर ले लोगे? क्या पहले ही दिन आपने हजार वर्कर को अपने बिजनेस में एंगेज कर दिया? नहीं, आप ऐसा नहीं करेंगे। आपका पॉजिटिव थॉट है कि मैं ये बिजनेस लॉन्ग रन में जाए, लंबे टाइम तक जाए, मुझे प्रॉफिट हो, लेकिन ऑन द डे वन जब आप इन्वेस्टमेंट करेंगे और अपना ऑब्जेक्टिव डिसाइड करेंगे, अपने लेबर्स को अरेंज करेंगे, तो पर्पस रहेगा कि नहीं यार 10-12 मशीन नहीं, अभी हम 2-3 मशीन से ही काम करेंगे, मुझे 1000 लेबर नहीं चाहिए, मैं अभी 5-10 लेबर से ही काम करूंगा, ठीक है। मुझे पूरी की पूरी बिल्डिंग नहीं चाहिए, मुझे एक फ्लोर अगर मिल जाए, एक एरिया छोटा सा अगर मिल जाए तो मैं अपना काम शुरू कर रहा हूं। ओके, काम करना लॉन्ग रन में है, लेकिन जब इन्वेस्टमेंट होगी स्टार्टिंग में तो पहले आप क्या करते हैं, शॉर्ट टर्म बेसिस के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करते हैं। कुछ टाइम तक बिजनेस को चलाकर देखा जाएगा, यह पता लगाया जाएगा कि प्रॉफिट हो रहा है नहीं हो रहा। जब शॉर्ट रन में आप प्रॉफिट अर्न करने लगेंगे तो ऑब्वियस है, तो ऑब्वियस है तब आप उस शॉर्ट रन वाले बिजनेस को लॉन्ग टर्म में कन्वर्ट करोगे, ठीक है। इमीडिएटली जो इन्वेस्टमेंट होगी, जो ऑब्जेक्टिव होगी, लॉन्ग टर्म वाले नहीं होंगे। स्टार्टिंग में हम पहले step by step as per short term के हिसाब से चलेंगे। शॉर्ट टर्म प्रॉफिटेबल लगा, लॉन्ग रन में चले जाएंगे, दैट्स इट. ओके, तो याद रखिएगा, कभी भी कोई भी बिजनेस स्टार्ट हो, सेटअप हो, फर्स्ट स्टेप इज कि भाई शॉर्ट टर्म में करके देखिए, प्रॉफिटेबल होगा तो बहुत अच्छी बात है, हम इसको लॉन्ग रन में कन्वर्ट करेंगे। और अगर हमने लॉन्ग रन के हिसाब से भी इन्वेस्टमेंट कर दी और शॉर्ट रन में लॉस हो गया तो हमारे सारा का सारा पैसा डूब जाएगा। तो पहले छोटे टाइम के लिए चला कर देखेंगे। ओके, तो उसी के अकॉर्डिंग लॉज of production क्या कहते हैं, डिवाइड हुए हैं। एक वो लॉ जो हम फॉलो करते हैं किसमें, शॉर्ट रन में, छोटे टाइम के बिजनेस में, और एक वो जो हम यूज करते हैं, जो अप्लाई करते हैं किसमें, लॉन्ग रन में। ओके, नेक्स्ट सर ये कौन कौन से हैं? देखो शॉर्ट रन में जो लॉ अप्लाई होता है that is what, return to a factor, उसे क्या कहा जाता है, रिटर्न टू अ फैक्टर। और जो लॉ लॉन्ग रन में अप्लाई होता है वो होता है return to a scale. Okay, अब आगे नेक्स्ट, चाहे आप शॉर्ट रन में काम कर रहे हैं या लॉन्ग रन में काम कर रहे हैं, ओके, हमें production करने के लिए दो तरह के फैक्टर्स की जरूरत होती है, चाहे आप शॉर्ट रन में हैं चाहे आप लॉन्ग रन में हैं। तो आपको production करने के लिए दो तरह के फैक्टर्स की जरूरत पड़ती है। The first is fixed factor, <coughs> sorry, another is variable factor. Same ऐसे यहां पे F F V F, fixed factor, variable factor. Okay, next, <clears throat> अब यहां पर सर ये क्या है, फिक्स्ड फैक्टर वेरिएबल फैक्टर क्या है? देखो अभी मैं नेचर के हिसाब से, मैं production के हिसाब से नहीं बता रहा हूं फिक्स्ड फैक्टर वेरिएबल फैक्टर क्या होते हैं, मैं इनके नेचर के हिसाब से बता रहा हूं कि फिक्स्ड फैक्टर वेरिएबल फैक्टर क्या होते हैं। ओके, अगर हम production कर रहे हैं, production करने के लिए हमें फैक्टर्स चाहिए, बिल्कुल सही बात है। कौन कौन से फैक्टर्स की जरूरत पड़ेगी बताइए? अगर आप production कर रहे हो, आपका कोई भी बिजनेस है, लाइक क्लोथिंग का है या क्या कहते हैं शूज बनाने का है, पेन बनाने का है, व्हाटएवर कुछ भी, तो ऑब्वियस सी बात बताइए आपको कौन कौन से फैक्टर्स की जरूरत पड़ेगी? सर मेन फैक्टर तो वही है लैंड लेबर कैपिटल, ठीक है, इनको थोड़ा और क्लासीफाई कर लेते हैं। सर हमें मशीन चाहिए, ओके, हमें लेबर चाहिए, ओके, हमें रॉ मटेरियल चाहिए, बिल्डिंग चाहिए, तो ये सारे फैक्टर्स हमारे सामने होने चाहिए, तभी production का प्रोसेस आगे बढ़ेगा। मैं इनमें से दो एग्जांपल को लेकर चल रहा हूं, एक क्या मशीन और एक क्या लेबर। ओके, एक तरफ मैंने क्या अज्यूम करा मशीन, एक तरफ क्या अज्यूम करा लेबर। अब दोस्तों ध्यान दीजिए, मशीन में और लेबर में क्या फर्क है बताइए। सर मशीन मशीन होती है, लेबर लेबर होता है। अरे वाह my God, क्या आपने डिफरेंस दिया, बहुत बढ़िया। सर क्या कहते हैं, जो मशीन है वो नॉन लिविंग है और लेबर लिविंग है। अरे वो तो बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन इसके अलावा दोनों में क्या फर्क है ध्यान देंगे। अगर हम मशीन की बात करें, what is machine? Machine is about definitely non living thing, लेकिन अगर मशीन की कॉस्ट की बात करें, ठीक है, यहां थ्री डेट वाली डेफिनेशन मत लेके आ जाना, मशीन वो रेंचो वाली नहीं, ठीक है। मशीन की अगर हम बात करें तो मशीन का मतलब है कि हमें एक ज्यादा इन्वेस्टमेंट, एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ती है। और ऑन द अदर हैंड अगर हम लेबर की बात करें तो लेबर पर इतनी ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं होती। मतलब मशीन आप एक दिन परचेस करके ले आए, दैट्स इट, वो मशीन आपकी हो गई, अब आपको दोबारा उससे रिलेटेड कोई खर्चा नहीं करना है, ठीक है। मतलब कहने का मतलब आप बेनिफिट उसका लंबे टाइम तक लगेंगे, देखेंगे। एक बार आपने मशीन परचेस करी, बेनिफिट आपको लंबे टाइम के लिए मिलेगा, ठीक है। लेकिन लेबर पर खर्चा कैसे होता है? रेगुलर बेसिस पर। मंडे आया सैलरी दी, ट्यूसडे आया सैलरी दी, वेडनेसडे नहीं आया नहीं दी, थर्सडे आया फिर दी, तो रेगुलर बेसिस पर खर्चा हो रहा है, ठीक है। दूसरी चीज, मशीन पर जो अमाउंट इनकर्ड होता है नॉर्मली ज्यादा होता है, मशीन महंगी आती है, ठीक है। Labour on a cheap rate, मतलब क्योंकि आप उसको डेली बेसिस पर खर्चा दे रहे हो, डेली बेसिस पर उसकी वेज पे कर रहे हो, तो as compare to cash outflow, हमारे पास से कितना पैसा गया उसके अकॉर्डिंगली मशीन पर ज्यादा पैसा जाता है, लेबर पर रेगुलर बेसिस पर है, वर्किंग कैपिटल है, तो कम अमाउंट में जाता है। मशीन को हम इजीली बढ़ा घटा नहीं सकते, ठीक है, क्योंकि उसका कॉस्ट ज्यादा है, उसकी इन्वेस्टमेंट ज्यादा है। लेबर चल जाता है, ठीक है भैया, दस लेबर है, कल बारह चाहिए हो जाएगा, पंद्रह चाहिए हो जाएगा, यार अब आठ ही चाहिए कम कर दो, चलता है, ऊपर नीचे चलता है, ठीक है। तो यहां पर अगर हम देखें मशीन और लेबर को अगर हम क्लासीफाई करें तो मशीन क्या होता है दोस्तों? Fix factor. मशीन क्या होता है? Fix factor. वेरिएबल फैक्टर क्या होता है आपका? लेबर। अब यहां पर अगर हम मीनिंग को हम समराइज करें, फिक्स फैक्टर, ध्यान दीजिएगा, fixed factors are those factors, fixed factors are those factors which are invested by huge investment, huge amount, ठीक है, which are invested by a huge amount, हमें एक बहुत बड़ा पैसा उसके ऊपर लगाना पड़ेगा, and beneficial for a long period, उनका बेनिफिट हमें लंबे टाइम के लिए मिलेगा। ओके, तो दो चीजें आ गई, ठीक है, दो चीजें हैं सिर्फ, एक क्या इन्वेस्टमेंट <clears throat> जो पैसा हमने लगाया, और दूसरा उसका बेनिफिट।
पैसा ज्यादा लगेगा और बेनिफिट लॉन्ग टाइम के लिए मिलेगा। ओके, और अगर हम वेरिएबल फैक्टर की बात करें तो वेरिएबल फैक्टर सेम दो चीजें कि भाई इनमें पैसा तो कम लग रहा है, इन्वेस्टमेंट मतलब सीधी सी बात है कम है, लेकिन इनका बेनिफिट भी लॉन्ग टर्म के लिए नहीं मिलता। एक लेबर को पांच सौ रुपए एक दिन के दिए तो वो सुबह से लेकर शाम तक काम करेगा, फिर फिनिश, पांच सौ रुपए उसके जो खत्म हो गए। ओके, इन पर रेगुलर बेसिस पर खर्चा करना पड़ता है। ठीक है, तो चाहे आप शॉर्ट रन में हैं चाहे आप लॉन्ग रन में हैं, आपको मशीन्स भी चाहिए और आपको लेबर भी चाहिए, शॉर्ट रन में भी लॉन्ग रन में भी। मशीन की अगर हम बात करें, फिक्स्ड फैक्टर, इन्वेस्टमेंट ज्यादा, बेनिफिट भी ज्यादा। वेरिएबल फैक्टर, लेबर खर्चा कम है लेकिन बेनिफिट भी उस हिसाब से कम है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। मान लीजिए अब इनका प्रोसेस क्या होता है, किस तरीके से हम लॉज of production की बात करते हैं, हम किस तरीके से production के रूल्स को क्लासिफाई करते हैं। ओके, ध्यान देंगे <clears throat> भाई, अगर हम बात करें, मान लीजिए आपने कोई बिजनेस शुरू करा, ठीक है, अभी बिल्कुल नए हैं आप, आपको बिजनेस की नॉलेज नहीं है, ठीक है, आप मान लीजिए आपने क्लोथ मेकिंग, कपड़े बनाने का, शर्ट्स बनाने का काम शुरू करा, ठीक है, हाँ ये वाली बनानी है बिल्कुल आपने जो मैंने पहनी हुई है। भाई अगर आप शर्ट बनाने का काम शुरू कर रहे हैं तो आप क्या करोगे, सेम चीज आपको जैसे मैंने बताया अभी कि आपका प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या होगा कि आपको शॉर्ट टर्म तक के लिए काम करना है, ठीक है, पहले शॉर्ट टर्म में बिजनेस को चला के देखेंगे। So on the day one बताइए, दस मशीनें, पंद्रह मशीनें, ठीक है, चालीस, चार सौ, पांच सौ लेबर, पूरी बिल्डिंग फ्लोर, नहीं ऐसा नहीं, कुछ नहीं सर, पहले छोटे लेवल पर काम करेंगे। हम एक मशीन लेकर आए, ठीक है, दैट्स इट. हमने एक छोटा सा एरिया जो है वो लीज पर, रेंट पर ले लिया बिल्डिंग का काम चलाने के लिए, ठीक है, और कुछ एक दो लेबर हमने रख लिए ताकि वो काम करते रहें और जैसे जैसे मार्केट में डिमांड आती रहेगी, ठीक है, और हम उसका हिसाब से production बढ़ाते रहेंगे, ठीक है। अभी तो फिलहाल जीरो ही है, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, सपोज तो अब हम दोबारा से रिवाइज करने वाले हैं। एक मशीन आ गई, ठीक है, आपने एक मशीन रखी है, इसको समझिएगा एग्जांपल को, क्लियर हो जाएगा पूरा का पूरा production. एक मशीन आपने रखी है, आपने एक दो लेबर रख लिया फिलहाल स्टार्टिंग में काम करने के लिए, ठीक है, मैं ये और बिल्डिंग ले ली है आपने रेंट पे। मैं ये एज्यूम कर रहा हूं कि जो मशीन आपने बाय करी है वो एक दिन में बीस घंटे चल सकती है। कितना? बीस, अठारह, अठारह से बीस घंटे चल सकती है। उससे ज्यादा चलाओगे तो उसकी लाइफ पर असर पड़ेगा, चार पांच घंटे का रेस्ट मशीन को भी चाहिए। ओके, अब ये बात आपको नहीं पता, ओके, मैं एज्यूम कर रहा हूं कि ट्वेंटी आवर्स है, लेकिन ये बात आपको नहीं पता। क्यों? आप तो आज ही आए हैं ना मशीन को लेकर अपने बिजनेस में, आपको थोड़ी ना आइडिया उस चीज का। तो ध्यान दें, अब स्टार्टिंग में काम शुरू हुआ, डिमांड आपके पास आई, लेबर जो है वो काम कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने एज्यूम करा कि एक मशीन आपने लगा दी है और दो लेबर सपोज उसके ऊपर काम कर रहे हैं, हम एक भी रख सकते थे, मैं दो मान के चल रहा हूं। थोड़ी थोड़ी डिमांड आई, अब यहां पर लेबर ने काम शुरू करा। अच्छा, मेन काम क्या है? मेन काम क्या है मशीन के ऊपर कि हमें कपड़े की कटिंग करनी है। ओके, हमें कपड़े की कटिंग करनी है, रॉ मटेरियल जो है मेन एक तरह से देखा जाए तो वही है, और डिजाइन तैयार करना है, ठीक है, उसके बाद फिर उसको मशीन के अकॉर्डिंग शेप देनी है, शर्ट तैयार करनी है और फाइनली पैकिंग करनी है। तो कितने काम हो गए भाई? चार काम हो गए। ओके, एक क्या रॉ मटेरियल की कटिंग अकॉर्डिंग टू साइज, एक डिजाइनिंग वाला हो गया, एक मशीन को, एक शर्ट्स को तैयार करना और लास्ट क्या पैकिंग। चार काम हो गए। कितने लेबर काम कर रहे हैं? कितने लेबर काम कर रहे हैं सर? अभी दो ही लेबर काम कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि अभी डिमांड कम है। अब मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए, अगर दो ही लेबर काम कर रहे हैं तो क्या मशीन 20 के 20 घंटे चला देंगे वो? नहीं सर, दो लेबर है ना, उनकी काम करने की एफिशिएंसी 8-9 घंटे एक दिन में, ठीक है। और जब वो कटिंग कर रहे हैं, ठीक है, जब वो डिजाइन तैयार कर रहे हैं, जब वो पैकिंग कर रहे हैं, तब मशीन थोड़ी ना चल रही है। मशीन तो कब चलेगी? जब शर्ट को तैयार करेंगे। तो 8-9 घंटे मुश्किल से पूरा काम होता है, उसमें से भी जो मशीन है मुश्किल से 3 आवर्स चल पाती है, ठीक है, 3 से 4 घंटे चल पाती है। हाँ बिल्कुल सही बात है, ठीक है। अब, अब हमने <clears throat> डिमांड और आई हमारे पास भाई, जो हमारी शर्ट्स है मार्केट में अच्छी लगी लोगों को, तो production हम, हमें बढ़ाना चाहिए। अब production बढ़ाना चाहिए तो बताओ क्या करूं, एक और मशीन ले आऊं? एक और मशीन ले आते हैं ना, सही बात है, ठीक है भाई, काम बढ़ रहा है, एक और मशीन ले आए, ला दूं? नहीं सर, अभी कैसे? अभी तो ऑलरेडी 3 ही आवर्स का काम हो रहा है ना मशीन के ऊपर, आप और हमारी जो मशीन है वो चल सकती है ज्यादा, ठीक है, ज्यादा कितना आपको नहीं पता, पर हाँ ज्यादा चल सकती है। आपने क्या करा है, मशीन वही रखते हैं, लेबर बढ़ा देते हैं, 3 आ गए, ठीक है। अब दो मशीन, दो लेबर 3 आवर्स चला रहे थे, तो सीधी सी बात है जो 3 लेबर है वो कितनी देर तक चलाएंगे? अब यहां पर ये 6 आवर्स हो जाएगा, ठीक है। सर ऐसे कैसे दो चला रहे हैं 3 आवर्स के लिए, तो 4-5 घंटे चलना चाहिए था, आपने डबल कर दिया एक लेबर से। हाँ बिल्कुल दोस्तों, देखो इसका रीजन क्या है। अगर सचिन तेंदुलकर को बोल दिया जाता कि भाई बैटिंग भी तुझे ही करनी है, बॉलिंग भी तुझे ही करनी है, और सीधी सी बात है क्या कहते हैं आपको फील्डिंग का भी दारोमदार आपके ऊपर रहेगा, या जहीर खान को बोल दिया जाता कि भाई क्या कहते हैं, अब तो खैर नए नए प्लेयर आ गए, मैं नाम पुराने वाले ले रहा हूँ, जहीर खान, ठीक है, कि भाई आपको भी बॉलिंग करनी है, बैटिंग भी आपको करनी है, फील्डिंग भी आपको संभालनी है, तो क्या उन्हें कोई जान पाता? नहीं। ऑब्वियसली एक टीम में काम डिवाइडेड है कि बैटिंग की जिम्मेदारी आपके ऊपर है और फील्डिंग की जिम्मेदारी स्पेशली इन लोगों के ऊपर रहेगी, ठीक है, और बॉलिंग की जिम्मेदारी सेलेक्टेड 3-4 बॉलर्स के ऊपर रहेगी, तो काम डिवाइड हो जाता है, तभी टीम अच्छा परफॉर्म करती है और जीतती है, ठीक है। ऐसे यहां पर हुआ, पहले चारों पांचों काम जितने भी थे हमारे वो कितने, 2 लेबर करते थे, लेकिन जब तीसरा लेबर आया तो काम क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। काम डिवाइड हो जाएगा तो स्पेशलाइजेशन आ जाएगा, स्पेशलाइजेशन आएगा तो production पहले से कहीं ज्यादा होगा, राइट, ओके। भाई एक लेबर को बोल दिया भाई तू मशीन पे खड़ा रही हो, तेरे को कटिंग होकर सारा रॉ मटेरियल मिल जाएगा, डिजाइन मिल जाएगा, आपका काम सिर्फ शर्ट्स बनाने का है, पैकिंग वैकिंग हम देख लेंगे। तो सीधी सी बात है, काम डिवाइड हुआ तो वर्क एफिशिएंसी क्या हो गई, बढ़ गई। ओके, वर्क एफिशिएंसी क्या हो गई, बढ़ गई। ऐसे ही और डिमांड आई हमारे पास, मशीन बढ़ा दूं, बढ़ा दूं मशीन? नहीं सर अभी क्यों बढ़ा रहे, अभी तो बहुत टाइम है। एक मशीन, लेबर चार हो गए। तो अब भाई यहां पर टाइमिंग और ज्यादा बढ़ गई, काम और ज्यादा डिवाइड हो गया, टेन आवर्स हम production बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही और काम और बढ़ा, ठीक है, मशीन, हमने एक मशीन है, हमने पांच लेबर लगाए, एक मशीन है छह लेबर लगाए। अब मैं सपोज एज्यूम कर रहा हूं कि छह लेबर पर जो मशीन है वो अट्ठारह घंटे चल रही है, ठीक है, और अट्ठारह घंटे लिमिट थी हमारी, ठीक है, अट्ठारह से बीस घंटे मैंने बोला था, अट्ठारह घंटे लिमिट थी, ठीक है। अब मान लीजिए, मान लीजिए मार्केट में और काम आया, हमारे पास और रिस्पॉन्स आने लगा, तो हम क्या करेंगे? क्या करा भाई आपने, क्या करा, एक मशीन और सात लेबर लगा दिए और मशीन अब ट्वेंटी टू आवर्स चलने लग गई। ऑब्वियस सी बात है भाई, लेबर बढ़ा दी ना आपने, मशीन अब पहले से ज्यादा चलेगी। अब आप नोटिस करोगे, इस टाइम पर आप नोटिस करोगे क्या कि यार कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है कि जो मशीन, ये लेबर जब से आया ना सातवां लेबर, इसके आने के बाद से मशीन का टाइम ट्वेंटी टू आवर्स तो पहुंच गया, लेकिन मशीन रॉ मटेरियल ज्यादा वेस्ट करने लग गई है। रॉ मटेरियल जो है, सॉरी, जो प्रोडक्ट तैयार हो रहा है वो अच्छी क्वालिटी का नहीं हो रहा है, जो खर्चा है ऑयलिंग का, इलेक्ट्रिसिटी का, मशीन का बहुत ज्यादा आ रहा है। इसका मतलब क्या, कुछ गड़बड़ है। क्या गड़बड़ है कि हमने मशीन के ऊपर लेबर हद से ज्यादा लगा दी, उसकी एफिशिएंसी ज्यादा लगा दी है। तो ये सातवां लेबर नहीं लगना चाहिए, ये सातवां लेबर नहीं लगना चाहिए, आपका डिसीजन ये हुआ। तो बताओ क्या करें अब, सातवां लेबर लगा रहे हैं तो मशीन खराब हो रही है, लेकिन मार्केट से डिमांड आ रही है और डिमांड मना कर दे, नहीं भाई हमारी मशीन भाई झेल नहीं पा रही, अब टाटा बाय बाय, हम आपका जो आपकी डिमांड है पूरी नहीं कर सकते। करना चाहिए ऐसा? नहीं। Yes friends, this is the moment. इस मोमेंट पर आप डिसाइड करोगे कि आपको शॉर्ट रन से जाना है किसमें, लॉन्ग रन में, ठीक है। आपका बिजनेस अब बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि आपने देखा कि स्टार्टिंग में जो फैक्टर्स मैंने लगाए थे, एक मशीन लगाई थी, उसका फुल एफिशिएंट यूज हो रहा है, खूब production हो रहा है, मार्केट में डिमांड आ रही है और फर्दर आ रही है, तो क्या हम अपना प्रोसेस यहीं तक रोक दें? नहीं। एट this moment, इस लेवल पर आकर आप अपने शॉर्ट रन को कन्वर्ट करते हो किसमें, लॉन्ग रन में। एक मशीन और छह लेबर आपके पास तो पहले से ही थे, अब दो मशीन हो जाएंगी, लेबर कितने, लेबर कितने, सात कर दूं या आठ कर दूं? नहीं सर, इमीडिएटली क्या छह लेबर और आएंगे, काम शुरू होगा। क्यों शुरू होगा यार? शॉर्ट रन में आपने यही तो सीखा था, जब एक मशीन आई और दो लेबर आए तब थोड़ी ना आपको नॉलेज थी कि यार एक मशीन पर कितने लेबर चाहिए। यही तो आपने सीखा शॉर्ट रन में। आप नए थे, आपको नहीं पता था कितनी मशीन चाहिए, आपको नहीं पता था कितने लेबर सूटेबल रहेंगे, आपको नहीं पता था रॉ मटेरियल किस क्वांटिटी में लेना है। शॉर्ट रन में आपने यही सब सीखा कि एक मशीन पर दो, तीन, चार, पांच, छह लेबर सही रहेंगे, सातवें लेबर से काम खराब हो रहा है, production बढ़ाना चाहिए। तो भाई एक मशीन छह लेबर, दो मशीन आ गई, बारह लेबर सीधा काम शुरू करिए। ऑन द डे वन, यहां पर नहीं हुआ मशीन का फुलर यूटिलाइजेशन डे वन से, लेकिन यहां पर आप डे वन से अपनी मशीन का फुलर यूटिलाइजेशन करेंगे। क्यों? अब आपको नॉलेज है, शॉर्ट रन से आप सीख कर आए हो, शॉर्ट रन से आप एक्सपीरियंस गेन कर कर आए हो। ऐसे ही तीसरी मशीन 18, फोर्थ 24, तो इस तरीके से जो आपके फैक्टर्स हैं वो रिटर्न टू स्केल में चेंज होंगे। Okay, so that is the law of production in short run and long run. हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, किन किन चीजों को सीख कर चलना होता है, वो हमने यहां पर देखा। आओ इसको समराइज करें। यहां पर मैं इसको हटा देता हूं, सेवंथ लेबर, इसको कंसेप्ट आपको होप क्लियर हो गया होगा। अब यहां पर जो एक और चीज मुझे ध्यान देनी है वो क्या है, one is to two, one is to three, one is to four, bar bar ratio क्या हो रही है, बार बार रेशो चेंज हो रही है। तो यहां पर इस चीज को मैं नाम देता हूं वेरिएबल प्रोपोर्शन। क्या नाम देता हूं? वेरिएबल प्रोपोर्शन। रेशो बार बार चेंज हो रही है। और यहां पर one is to six, two is to twelve, three is to eighteen, अगर आप यहां पे डिवाइड करोगे one, two, one upon one is to six okay है, टू ट्वेल्व को करोगे तो वन इज टू सिक्स आएगा, थ्री एटीन को करोगे वन इज टू सिक्स आएगा। हर बार रेशो क्या आएगी? सेम आएगी। That is known as what? Constant proportion. इसे क्या बोला जाएगा? Constant proportion. तो जो लॉ आपका अप्लाई होता है शॉर्ट रन में उसे हम नाम देते हैं क्या? रिटर्न टू फैक्टर। उसे हम क्या नाम देते हैं? रिटर्न टू फैक्टर। और वो वेरिएबल प्रोपोर्शन पर बेस्ड होता है। ठीक उसी तरह जो लॉ आपका यूज होता है लॉन्ग रन में उसे हम नाम देते हैं क्या? रिटर्न टू स्केल। और ये बेस्ड होता है कांस्टेंट प्रोपोर्शन पर। लॉन्ग रन में हो, शॉर्ट रन में हो, फिक्स्ड फैक्टर चाहिए, वेरिएबल फैक्टर चाहिए। फिक्स्ड फैक्टर इन्वेस्टमेंट ज्यादा है, बेनिफिट भी ज्यादा है। वेरिएबल फैक्टर इन्वेस्टमेंट कम है, बेनिफिट भी शॉर्ट टर्म के लिए है। Clear? So friends, this is all about the laws of production. जो production करने के लिए रूल्स हमें फॉलो करने चाहिए, हम वन बाय वन आने वाली क्लासेस में एक बार डिस्कस करेंगे रिटर्न टू फैक्टर को, एक बार रिटर्न टू स्केल को, उसके बाद ये टॉपिक हमारा डन होगा। ठीक है, तो दोस्तों आज की क्लास में हम इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट क्लास मिलते हैं आपसे, हम कंसेप्ट of production और लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन शुरू करने वाले हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you.